हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और जैसा कि Magnet Brains टेस्ट सीरीज में हमने आपके लिए पंचमः पाठः, हमारा नाम क्या है जिसका, वृक्षाः, कहाँ पे है ये, कक्षा छठवीं Sanskrit की रुचिरा प्रथम भाग में, ठीक है, उसका टेस्ट पेपर हमने आपको दिया था। तो और हमने अब आपको बताने जा रहे हैं कि उसको आपको कैसे हल करना था और कितना आपने सही कर पाए हैं या नहीं कर पाए हैं। देखिए, जो कक्षा छठवीं की हमारी रुचिरा प्रथम भाग है, अगर आप उसको ध्यान से देखेंगे तो देखिए उसमें कितने अच्छी तरह से क्रमबद्ध तरीके से कुछ ना कुछ नई चीज़ हर एक पाठ में सिखाई गई है। जैसे कि पहला हम जब पाठ देखते हैं तो उसमें शब्द परिचय अकारांत का करवा दिया गया है, यानी जितने भी अकारांत पुल्लिंगवाची शब्द हैं उनको सिखा दिया गया। दूसरे पाठ में देखेंगे तो आकारांत वाले शब्दों को सिखाया गया और उनके साथ साथ में सर्वनाम शब्द भी लगाना सिखाए और प्रश्नवाचक शब्द भी लगाना सिखाए। तीसरे वाले में देखा जाए तो नपुंसक लिंग वाले जितने भी हमारे अकारांत शब्द होते हैं उनको सिखाया गया। चतुर्थ पाठ में देखेंगे आपने विद्यालय वाले में, तो जहां हमने प्रथम, द्वितीय और तृतीय इन तीनों पाठों में हमने क्या-क्या सीखा था, हमने अकारांत और आकारांत वाले शब्दों को सीखा और उनके साथ साथ में क्रिया को भी लगाना सीखा, ठीक है ना। क्योंकि जो भी शब्द हमारे अकारांत आकारांत जो शब्द दिए हुए थे वो हमारे कहाँ पे आने वाले शब्द थे, प्रथम पुरुष में। भाई काम करने वाला जो कर्ता होता है ना, वो कितने प्रकार का होता है, तीन प्रकार का होता है। Sanskrit में जो काम करने वाला व्यक्ति होगा वो तीन प्रकार का होगा। कि कौन कौन सी श्रेणियों का होगा, प्रथम पुरुष का, प्रथम पुरुष का, मध्यम पुरुष का और उत्तम पुरुष का, ठीक है। यानी तीन प्रकार की श्रेणियों का हमारा कर्ता माना जाता है, ठीक है। कर्ता को कितने श्रेणियों में विभाजित किया जाता है, तीन में। अच्छा, अब इसमें क्या मतलब ऐसा कौन सी कैटेगरी किस हिसाब से इसको बनाया गया, कैसे इसको श्रेणी में विभाजित किया गया, तो बहुत सरल है कि मैं उत्तम तुम मध्यम बाकी सब प्रथम। याद रख लीजिए, मैं उत्तम तुम मध्यम और बाकी सब, बाकी किसी का भी नाम हो जो काम कर रहा हो या उसके स्थान पर प्रयोग होने वाले सर्वनाम, बाकी सारे संज्ञा सर्वनाम प्रथम पुरुष में आते हैं, ठीक है। ये हमने क्यों बताया, क्योंकि इनके साथ में हमने आपको क्रिया लगाना सिखाई, क्योंकि भाई काम करने वाला अगर है तो वो कुछ करना काम का काम कर रहा होगा अपना कुछ ना कुछ, तो उसके लिए Sanskrit में कैसे क्रिया लगाई जाए, तो ये हमने कहाँ पे अपने चार पाठों में सीखी, जिसमें कि कि प्रथम पुरुष का कर्ता यानी मैं उत्तम, अगर कहीं पे लिखा है कि मैं विद्यालय जाता हूँ, मैं खाना खाता हूँ, मैंने मैंने देखा, मैंने पढ़ा, मैं पढ़ता हूँ, मैं पढ़ता था, जो भी हो, है ना। अभी हालांकि जो क्रियाएं चल रही हैं, जो हमारे चतुर्थ पाठ तक, पंचम पाठ में अभी कौन कौन सी चल रही हैं, अभी सारी हमारी लट लकार वाली क्रियाओं का परिचय करवाया जाता है। बहुत ही देखिए क्रमबद्ध तरीके से आपकी पुस्तक का निर्माण किया गया है कि सबसे पहले शब्द बताए, इन तीनों पाठों में अकारांत शब्दों के साथ में क्रिया लगाना सिखाई, और वो भी अभी केवल कौन सी वर्तमान काल की क्रिया आपको सिखाई जा रही है, है ना। ती तह अंति, ती तह अंति, सी थ थ आमी आवह आमह। तो पहले के तीन पाठों में आपने देखा होगा कि लिखा होगा बालकः गच्छति, बालिका पठति, है ना। हमारी कौन सी बोले ती तह अंति वाली ही तीन क्रियाओं का प्रयोग हुआ। फिर चतुर्थ पाठ में पहुंचे, तब हमने त्वम युवाम यूयम और अहम आवाम वयम के साथ भी क्रिया लगाना सीखा। हमने सीखा ना, आपको जरा देखिए जरा हमारी वीडियोस हमने सिखाया है आपको ये चीजें। अब क्या इस पाठ में, अब ये वाले पाठ में नया क्या सिखाया जा रहा है, तो बोले ये तो आपको सिखा दिया गया कि क्रियाएं जो हैं हमारी कौन सी लट लकार, अभी केवल आपको एक काल यानी केवल वर्तमान काल की क्रियाओं का अभी ज्ञान करवाया जा रहा है छठवीं कक्षा में, ठीक है ना। छठवीं कक्षा के अभी कौन से पाठ तक, अभी पांचवा छठवां, और फिर जैसे ही नया पाठ आएगा देख बताएंगे, फिर उसमें जब आपकी लट लकार की यानी वर्तमान काल की क्रियाओं को लगाना आप सीख लेंगे, फिर उसके बाद भूतकाल की क्रियाएं सिखा दी जाएंगी, फिर आपको भविष्य काल की सिखा दी जाएंगी, है ना। तो आपने इसमें देखा कि क्यों बता रहे हैं, क्योंकि अभी ये हमारी क्रियाओं से जुड़े हुए भी आती हैं ना सारे जो आपके प्रश्न उत्तर हैं, अब रिक्त स्थान दिए हुए हैं, वाक्य दिए हुए हैं, तो आपको पता चलता जाए कि भाई इनका अर्थ क्या निकल रहा है। तो प्रथम पुरुष का अगर करता है यानी काम करने वाला, और काम करने वाले जरूरी नहीं है कि वो एक ही हो, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं और बहुत सारे भी हो सकते हैं। इसलिए संख्या के आधार पर पहले तो उनको की तीन श्रेणियां बनाई गई, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। कौन होता है? बोले मैं उत्तम, जहां पे मैं लिखा हुआ होगा उसके साथ में जो क्रिया लगेगी, पढ़ने की हो, जाने की हो, खेलने की हो, देखने की, कोई सी भी क्रिया लगेगी, उस क्रिया को वर्तमान में दर्शाने के लिए उत्तम पुरुष के प्रत्यय लगाए जाएंगे। अभी बताते हैं कैसे। फिर कहें कि तुम जाओगे, तुम दोनों जाओगे, तुम सब जाओगे, यानी तुम मध्यम, तो तुम के साथ में यानी तुम खेलते हो, तुम पढ़ते हो, तुम जाते हो, तुम गाते हो, तुम जो भी काम कर रहे हो, तुम विद्यालय जा रहे हो, तुम टीवी देख रहे हो, तुम संस्कृत पढ़ रहे हो, तो तुम्हारे साथ में यानी तुम जब कर्ता बन जाता है तो उसके साथ में जो भी क्रिया लगाई जाती है उसको संस्कृत में बनाने के लिए हम मध्यम पुरुष की क्रियाओं का प्रयोग करते हैं। फिर बचता है बाकी सब प्रथम, सबके में क्या करना है, बाकी सब कैसे? बोले काम करने वाला चाहे लड़की हो, लड़का हो, हाथी हो, घोड़ा हो, हवा हो, पानी हो, बादल हो, दुनिया का कोई भी काम हो रहा हो, बोले कोई भी काम को करने वाला, हवा पानी क्या काम करते हैं? क्यों? हवा बहती है ना, हवा भी बहने का काम करती है, जल भी बहने का काम करता है, जो तरंगें उछलने का काम करती हैं, तो जो तरंग है वो भी उछलने का काम कर रही तो वो भी तरंग भी करता हो गई, तो वो किस श्रेणी में आए? बोले उनके लिए प्रथम पुरुष की क्रियाओं के प्रत्यय लगाए जाएंगे। तो प्रथम पुरुष की क्रियाओं के लिए बोले कौन से प्रत्यय लगाए जाते हैं? अब बोले काम जो है बोले करने वाला करता है, लेकिन जरूरी थोड़ी ना है कि हमेशा काम एक ही कर रहा हो। हो सकता है दो बच्चे पढ़ रहे हो, हो सकता है बहुत सारे बच्चे पढ़ रहे हो, बहुत सारे बच्चे खेल रहे हो, हो सकता है एक हाथी आ रहा है, हो सकता है कि दो हाथी आ रहे हैं, और हो सकता है बहुत सारे हाथी आ रहे हो, है ना। हो सकता है ना कि एक हाथी चल रहा हो, नहीं बोले बहुत सारे। तो काम करने वाला संख्या के आधार पर भी तीन तरह से बांट दिया गया। कैसे? बोले अगर संख्या में वो एक है तो एक वचन कह देंगे, दो है तो द्विवचन के कह देंगे, और बहुत सारे हैं तो बहुवचन कह देंगे। अच्छा, कहने भर देने भर से क्या होता है? बोले कुछ नहीं। बोले ऐसा करना है कि उसको दिखाने के लिए भी कि वो एक है, दो है, बहुत सारे हैं, तो क्रिया में भी कुछ ना कुछ परिवर्तन करूँ। यानी जैसे अगर पठे ही लिखा हुआ है, यानी पढ़ता है पढ़ता है पढ़ता है, या जाने की बात करें तो लिखा हुआ है गच्छ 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 लिखा हुआ है। अब लेकिन एक जा रहा है, दो जा रहे हैं या बहुत सारे जा रहे हैं, इसका निर्धारण कैसे होगा, कैसे समझ में आएगा अंतर? तो कहेंगे प्रथम पुरुष का करता है और वो अगर एक है तो उसके संग में ती लगा दीजिए, तो ये हमारा बन जाएगा गच्छति। ठीक है, तो हमारी क्रिया में ती जुड़ जाता है। क्रिया कोई भी हो सकती है, धातु हमारी कोई भी हो सकती है। ठीक है, दुनिया में जितने काम हो रहे हैं सबकी अपनी अपनी धातुएं होती हैं जिनसे दर्शाया जाता है। ठीक है, जैसे पठ से पढ़ने को दर्शाया जाता है, गम से जाने को दर्शाया जाता है, दृश्य से देखने को दर्शाया जाता है, पा से पीने को दर्शाया जाता है, है ना। तो ये हमारी क्रिया है। स्था ठहरने को दर्शाया जाता है, और धाव का अर्थ होता है दौड़ने को दर्शाया जाता है, खाद यानी खाने को दर्शाया जाता है, लिख से तो लिखना जो अपन हिंदी में कहते हैं उसकी मूल धातु लिख होती है। ठीक है ना, तो उनमें क्या जोड़ देंगे हम? ती, तह और अंति। ठीक है, क्या जोड़ देंगे? ती, तह, अंति। क्रिया कोई भी हो, काम कोई भी हो रहा हो, अगर काम करने वाला प्रथम पुरुष में आता है और वो अगर एक है और अगर वो वर्तमान काल में काम कर रहा है, तब हम बताएंगे कि तब हम उसके एक वचन के लिए उस क्रिया में लगा देंगे ती, द्विवचन के लिए तह और अंति। अब थोड़ा सा अगर समझने का प्रयास करें तो जैसे हमारा बालक है और बालक पढ़ रहा है, दो बालक पढ़ रहे हैं और बहुत सारे बालक पढ़ रहे हैं, तो बालक को सबसे पहले हम संस्कृत में परिवर्तित करेंगे। संस्कृत में कैसे परिवर्तित करेंगे बताइए? बालक के कितने शब्द रूप होते हैं? कितने शब्द रूप होते हैं? अगर एक बालक की टेबल को उठा के देखेंगे तो उसी के 24 रूप निकलेंगे आपको।
तो जब वो काम कर रहा होगा तब कौन सा रूप उठाएंगे? तो बोले जो शब्द रूप पढ़ते हैं उनमें जो सबसे पहली लाइन होती है वो काम करने वाले कर्ता के लिए ही बनाई गई है। यानी जो व्यक्ति काम कर रहा होगा उसको प्रथम पुरुष प्रथमा विभक्ति वाली लाइन में दर्शाया जाएगा। तो कहेंगे बालक पढ़ रहा है, दो बालक पढ़ रहे हैं, बहुत सारे बालक पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो बालक हमारा एक वचन में हो जाएगा, क्या बनेगा प्रथमा विभक्ति में? बालकः। दो होंगे तो बनाएंगे बालकौ, बहुत सारे होंगे तो कहेंगे बालकाः। अब जा रहा है तो हमारी गम धातु लट लकार में, लिट लकार में, लंग लकार में, सॉरी लंग लकार में, लिट में नहीं होती है, लट लंग लोट विदलिंग, इन चार लकारों में गम जो धातु है वो अपना रूप गच्छ बना लेती है। तो कहेंगे लड़का जा रहा है तो कहेंगे बालकः, जाने को क्या किससे दर्शा रहे हैं? गच्छ से। लेकिन कर अब इसके साथ में भाई यहाँ पे क्या दिया? बालकः गच्छ, बालकौ गच्छ और बालकाः गच्छ। अब इसमें परिवर्तन क्या करेंगे? बोले क्रिया ऐसी नहीं है कि एक के लिए भी हमने गच्छ लिख दिया, दो के लिए भी लिख दें और बहुत सारे के लिए लिख दें। तो क्या करेंगे? बोले ये इनमें अंतर कर देंगे कि अगर एक लड़का जा रहा है, हम बोल रहे हैं एक लड़का जाता है या जा रहा है, दोनों तरह के वाक्य आ जाएं तब हम उसमें ति लगाएंगे। जब कर्ता कैसा होगा? एक वचन का होगा तब। दो होंगे तब हम गच्छतः लिख देंगे और बहुत सारे होंगे तो हम गच्छन्ति लिख देंगे। समझ गए? इस प्रकार से ये हमारी क्या बनाए जाते हैं, कर्ता के साथ में क्रिया लगाई जाती है, ठीक है। फिर आते हैं मध्यम पुरुष पर। तो मध्यम पुरुष के कर्ता के लिए लगा दिया जाता है सी, थ और थ। अब इसमें क्या परिवर्तन होगा? अब हमने कहा कि तुम जाते हो, क्या हमने कहा? तुम जाते हो, तुम दोनों जाते हो, ठीक है, तुम दोनों जाते हो और तुम सब जाते हो, ठीक है ना। तुम जाते हो, तुम सब जा, तुम दोनों जाते हो, तुम सब जाते हो। तो अब जैसे ही कर्ता हमारा कौन बना? तुम आ गया, तो तुम मध्यम पुरुष का होता है, तो उसके लिए अब तीतः अंति नहीं लगाई जाएगी। यहाँ लड़का होता, लड़की होती, हाथी होता, घोड़ा होता, गधा होता, बकरी होती, बकरा होता, कोई भी होता, जो काम कर रहा होता उसके लिए तीतः अंति लगाते हैं, समझ गए। लेकिन तुम, तुम दोनों, तुम सब मध्यम, यहाँ हमने दुनिया भर की चीजें बोल दी, लेकिन यहाँ हम केवल तीन ही लोगों को बोलेंगे कि तुम, तुम दोनों, तुम सब, यानी रहेगा तुम, वो एक हो जाए, दो हो जाए या बहुत सारे हो जाए, बस ये फर्क नहीं पड़ता, वचनों के अनुसार परिवर्तन बस हो जाएगा उसमें। मतलब ले दे के मध्यम पुरुष के केवल तीन कर्ता बनेंगे बस। बोले कर्ता तो एक ही होता है तुम, वो लेकिन अगर संख्या में बदल जाए तो तीन बदलेगा नहीं, तुम, तुम दोनों और तुम सब, बस। तो इनको संस्कृत में कैसे दर्शाएंगे? कहेंगे तुमको भी हम प्रथमा विभक्ति, क्योंकि तुम के भी अगर रूप देखेंगे तो 21 रूप बनते हैं उसके, कितने बनते हैं? इक्कीस। एक ये सर्व, ये भी एक सर्वनाम शब्द है एक। जैसे हमने कहा राम पढ़ता है और हम कहते हैं कि तुम पढ़ते हो, हमने राम की जगह पे नाम की जगह पे तुम शब्द प्रयोग कर दिया ना, तो ये क्या हो गया? सर्वनाम हो गया। तो जो तुम है वो जब कर्ता बन रहा होगा, यानी जाने का काम जो कर रहा होगा, कर्ता कौन होता है? जो क्रिया को करता है सो करता है, जो काम को करने वाला होता है। तुम पढ़ते हो, अब जहाँ लड़का पढ़ रहा था उसकी जगह पे हमने कह दिया तुम पढ़ते हो, तो तुम जाने का काम कर रहे हो, तुम पढ़ने का काम कर रहे हो, तो तुम हो गए कर्ता। तो प्रथमा विभक्ति इसमें जब लगाई जाएगी तो तुम के शब्द रूप हमें कहाँ मिलते हैं? तुम की संस्कृत हमें कहाँ मिलती है? युष्मद के शब्द रूपों में मिलती है। कहाँ मिलती है? युष्मद के शब्द रूपों में। हम कहेंगे तुम जाते हो, तो तुम हमारा युष्मद में की जब आप प्रथमा विभक्ति की लाइन देखेंगे, प्रथमा विभक्ति, प्रथमा विभक्ति की बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि कर्ता बन रहा है और कर्तरी प्रथमा, यानी जब शब्द रूपों में कि आप बहुत सारे रूप देखते हो ना, तो उसमें जो पहली लाइन होती है वो काम करने वाले के लिए बनी होती है। यानी अगर जो जब वो करता होगा तो उसमें प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा। तो युष्मद शब्द हमारा प्रथमा विभक्ति एक वचन में बनता है त्वम, द्विवचन में बनता है युवाम और बहुवचन में बन जाता है यूयम। ठीक है, या तो हमारा क्या आ जाएगा, माँ हलंत लगा दे या फिर अपनी अनुस्वार लगा दे अंत में, कोई फर्क नहीं पड़ता है। कभी कभी आपको युवाम भी दिखेगा और कभी भी माँ अनुस्वार, माँ हलंत दिख जाए या अनुस्वार दिख जाए तो फर्क नहीं पड़ता। ऐसा नहीं सोचिएगा कि कोई चीज अलग हुई है। तो अब ऐसे भी लिखा हुआ हो सकता है और त्वम ऐसे भी लिखा हुआ हो सकता है, समझ रहे हैं। तो इनके साथ में कैसे क्रिया लगाएंगे? कहेंगे एक को कहते हैं तुम को कहते हैं त्वम, तुम दोनों को कहते हैं युवाम और तुम सबको कहते हैं यूयम। क्या कहते हैं? यूयम। अब क्रिया हो गई गच्छ जाने की, तो अब इसके संग में त्वम गच्छति कहेंगे क्या? नहीं कहेंगे। अब मध्यम पुरुष के लिए भई ये है वीआईपी। त्वम युवाम यूयम कैसे हैं? वीआईपी। वीआईपी सीट देखी है कभी भी शो देखने जाओ कहीं पे, भाई बड़ा कोई कार्यक्रम हो रहा हो तो वीआईपी सीट क्या होती है? बोले शुरू में जैसे ये मंच बना हुआ है और मंच के सबसे आगे दो लाइन जो होती है ना, एक इधर की लाइन और एक इधर की लाइन, मतलब जिनके लिए फिक्स है वे ही आके बैठेंगे, हर कोई नहीं बैठेगा। तो ये जो सी थ थ जो क्रियाएं हैं वो केवल इन तीनों के लिए बनाई गई हैं। यानी मध्यम पुरुष की चाहे लट लकार की हो या हमारे जितने भी काल बदलेंगे, काल बदल जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मध्यम पुरुष में जो हमारे प्रत्यय लगेंगे वो केवल इन तीनों के लिए बदलेंगे, ठीक है, इनके लिए आएंगे। तो क्या हो जाएगा, त्वम के साथ में एक वचन वाला सी लगा देंगे, त्वम गच्छसि, तुम दोनों जाते हो युवाम गच्छथः, और तुम सब जाते हो तो यूयम गच्छत। इस प्रकार से ये हमारा रूप बन जाएगा, समझ गए। तो ये वीआईपी ने और किसी को नहीं आने देगा। यहाँ सी थ थ जो हमारी क्रिया में अंत में जो प्रत्यय लगाए गए, प्रत्यय यानी ऐसे छोटे छोटे जो शब्द जो किसी भी धातु के अंत में लगाए जाते हैं, ठीक ना। तो ये हो गया।
ठीक है, तो त्वम युवाम यूयम कहाँ से क्रिया उठाएंगे? बोले इनके साथ में केवल मध्यम पुरुष की क्रियाएं चलेंगी। अब आते हैं उत्तम पुरुष पे। तो उत्तम पुरुष में उत्तम पुरुष कौन होता है? मैं, मैं उत्तम। अब मैं एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, बहुत सारे। तो कहेंगे क्या अपनी कार्बन कॉपी बनेंगे क्या? नहीं, एक है, एक के साथ में अगर एक और साथ में बैठ गया तो हम क्या कहेंगे? मैं दोनों पढ़ रहे हैं। मैं दोनों कहेंगे? नहीं कहते। हम क्या कह देते हैं? हम दोनों पढ़ रहे हैं। मैं की जगह पे हम, हम क्या प्रयोग कर देते हैं? हम का शब्द, कि हम दोनों पढ़ रहे हैं। यानी मैं तो बैठा ही था, मैं तो पढ़ रहा हूँ, मैं पढ़ रहा था, लेकिन एक और मेरे साथ में आ गया तो हमने कहा हम दोनों पढ़ रहे हैं। ठीक है, फिर इसके बाद नहीं, हम दोनों की जगह पे और एक दो, दो, दो तीन आ गए, हम सब साथ में बैठ के पढ़ने लगे, बहुत मज़ा आ रहा था रामायण पढ़ने में, तो हम पढ़ने लगे, तो हमने कहा हम सब रामायण पढ़ रहे हैं। तो मैं जो है वो तो बना ही था कर्ता, उसके साथ में वो द्विवचन वाला भी बन गया और बहुवचन वाला भी हो गया। तो हिंदी में जिसको हम कैसे बोलते हैं? मैं, हम दोनों, हम सब। तो उसी को Sanskrit में कैसे बदलेंगे? तो बोले जैसे देखिए, जैसे हमें तुम शब्द युष्मद के रूप से मिला, ऐसे ही मैं शब्द अस्मद के शब्द रूपों से मिलता है। नहीं आप लोगों के पास हो अस्मद और युष्मद के शब्द रूप तो हमने वीडियो बनाए हैं, तो उनमें से आप देख के याद कर लीजिए, अर्थ भी समझाया हुआ है। तो फिर से क्योंकि अब काम करने वाले मैं हो रहे हैं, उत्तम पुरुष का कर्ता बन रहा है, तो वही प्रथमा विभक्ति का रूप उठाएंगे, यानी शब्द रूप की पहली लाइन हम उठाएंगे अहम यानी मैं, आवाम यानी हम दोनों, और वयम यानी हम सब। समझ गए? तो यहाँ पे अब हमने कहा कि मैं जाता रहा हूँ, मैं जाता हूँ या मैं जा रहा हूँ, हम दोनों जा रहे हैं और हम सब जा रहे हैं। तो मैं के लिए हम लिखेंगे अहम। अब ये सी थ था हट जाएगा, क्योंकि ये जो सी थ और जो थ थे वो केवल तुम के लिए बने हुए थे। अब अहम, आवाम और वयम। अब ये भी भाई कैसा है? ये भी भाई वीआईपी है। तो इसके लिए इसने कहा कि अच्छा हम थोड़ी ना तुम की सीट पे जाने वाले हैं, हमारे लिए खुद अलग से चेयर लगी हुई है, बोले हमारे लिए खुद अलग से क्रियाएं बनी हुई हैं। तो अहम आवाम वयम के लिए हम क्यों उत्तम पुरुष नहीं बोल रहे हैं? क्योंकि उत्तम पुरुष के, के केवल तीन कर्ता यही होते हैं। अहम आवाम वयम के लिए उत्तम पुरुष की क्रियाएं आप लगाएंगे। तो क्रियाओं में क्या लग जाएगा? उस क्रिया में लगा दिया जाएगा आमी, आवह और आमह। ठीक है, विसर्ग लगा लीजिए, थोड़ा सा आगे से लिख देते हैं आमह। ठीक है, आमी आवह आमह। तो हम कहेंगे अहम गच्छ नहीं, बोले गच्छ में हम जोड़ेंगे आमी, क्योंकि ये उत्तम पुरुष का एक वचन है, तो ये बन जाएगा अहम गच्छामि। ठीक है, द्विवचन में हो जाएगा आवाम गच्छावह और बहुवचन में हो जाएगा वयम गच्छामह।
ठीक है, तो ये इस तरह से क्रियाएं हमारी के तीनों पुरुषों के लिए अलग-अलग लगाई जाती हैं। अच्छा, अब जबकि हमने क्रियाओं को आपको लगाना सिखा दिया, कर्ता को बता दिया कि तीन प्रकार के कर्ता कौन होते हैं और कर्ता में कैसे प्रथमा विभक्ति लगाई जाती है, ये भी हम आपको सिखा दिया है। तो अब क्या बचा? बोले हमने ये सब चीज़ें सीखने के बाद में चार पाठ तक हमने ये सारी चीज़ें सीखी, पांचवें पाठ में एक आज नई चीज़ सिखानी सिखाई है। अब ये क्रियाएं स्पष्ट हो गई ना, तो बोले कौन सी अब नई चीज़ सिखाई जा रही है? तो बोले अभी तक चार पाठ में आपने कर्तरी प्रथमा यानी हर एक को आपने बताया कि जो काम करने वाला हो रहा होगा उसको कर्ता कहते हैं और उसमें शब्द रूप शब्द रूपों की पहली लाइन का प्रयोग किया जाता है। यानी अगर आप बालक के हम यहाँ पे आपके लिए रूप लिखें, बालक के शब्द रूप लिखें, तो प्रथमा विभक्ति में क्या रूप बनता है? बालकः, बालकौ और बालकाः। ठीक है, द्वितीय विभक्ति में क्या बनता है हमारा? द्वितीय विभक्ति में बनता है बालकम, बालकौ और बालकान। फिर तृतीय विभक्ति में हमारे रूप क्या बनते हैं? बालकेन, बालकाभ्याम और बालकई। फिर इसके बाद चतुर्थी विभक्ति में वही हमारा रूप बनता है बालकाय, बालकाभ्याम, बालकेभ्यः। ठीक है, फिर इसके बाद पंचमी विभक्ति में बनता है बालकात, बालकाभ्याम, बालकेभ्यः। षष्ठी विभक्ति में हमारा रूप बनता है बालक का बालकस्य, बालकयो और अनुस्वार नहीं आएगा, विसर्ग, बालकयोः और बालका नाम। ठीक है, बालका नाम। और सप्तमी विभक्ति में वही हमारा रूप बन जाएगा बालके, बालकयोः और बालकेषु। अब देखिए ये हमने क्यों लिखे हैं? ये इसलिए लिखे हैं कि हम बताइए, हमने अभी तक इन चार पाठ में हमने कर्ता को ढूंढा कि अगर काम करने वाला कोई व्यक्ति बन रहा हुआ तो संस्कृत में उसको बोलने के लिए हम किस बालक के, यानी लड़का अगर पढ़ रहा है, लड़का काम कर रहा है, और केवल लड़के की बात नहीं है, यहाँ पे जितने भी अकारांत शब्द होंगे पुल्लिंग वाले, ठीक है, अकारांत जितने भी पुल्लिंग होंगे उनके सबके शब्द रूप इसी प्रकार से बालक जैसे बनते हैं। यानी जो भी शब्द पुल्लिंग वाला होगा, यानी पुरुष जाति को दिखाने वाला होगा, अ से अंत हो रहा होगा, उसके रूप बालक जैसे ही बनते हैं। लेकिन जो ये विभक्तियां होती है ना, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, ये जो विभक्तियां होती है ना, ये चाहे अकारांत की हो, चाहे आकारांत की हो, चाहे इकारांत की, यानी दुनिया में काम करने वाला कोई भी होगा उसको बताने के लिए आप उसके शब्द रूपों की पहली लाइन को ही उठाएंगे। लड़की होगी तो बन जाएगा बालिका, बालिके, बालिका। ठीक है, हमारे कौन सा हरि, मान लीजिए कह कह दिया हमने कि कवि है, कि कवि गाता है, है ना, कवि लिखता है, तो तब कवि अगर रचना कर रहा है, कवि अगर गा रहा है, कवि अगर कुछ भी कर रहा है, तो उसके लिए हम क्या प्रयोग करेंगे, उसकी प्रथमा विभक्ति का हरि हरौ हरयः, कवि कवौ कवयः, नदी नद्यौ नद्यः। ठीक है, इस प्रकार से हमारे भान, अब उकारांत शब्द आ गया, जरूरी थोड़ी ना आप कहेंगे कि अकारांत वाले ही क्या प्रथमा विभक्ति में कर्ता बनते हैं, नहीं, कोई भी हो सकते हैं। बोले भानु भी हो सकता है, भानु, भानो और हमारे भानवः, प्रथमा विभक्ति के तीनों वचन आ जाएंगे। तो प्रथमा विभक्ति आपने सीख ली है, समझ में आ गया है कि कर्ता को अगर आपको संस्कृत में बनाना है तो प्रथमा विभक्ति लगानी है। ठीक है, वो कोई भी शब्द हो सकता है। लेकिन इस वाले पाठ में आप द्वितीय विभक्ति को सीखेंगे। इस इस पाठ में आपको किस चीज को सिखाया गया है, द्वितीय विभक्ति को सिखाया गया है, क्योंकि द्वितीय विभक्ति किसमें लगाई जाती है, कर्म में। ये जो दूसरी लाइन जो पढ़ते हो ना आप संस्कृत की, क्यों याद करते हो, केवल रटने के लिए नहीं पढ़ते हो, इसलिए पढ़ते हो कि अगर हमारे वाक्य में निश्चित तौर पे है कि कर्म तो आएगा ही। अब कर्म क्या है, ये भी बड़ी समस्या है। कर्ता समझ में आ गया कि काम करने वाला कर्ता होता है, लेकिन कर्म क्या है, तो कर्म बिल्कुल सिंपल सी बात है, कर्तुरीप्सित तमाम कर्म, यानी कर्ता का जो ईप्सित होता है वो कर्म है। जैसे अभी आप पढ़ रहे हो, आप पढ़, आप देख रहे हो ना, आप देख रहे हो या आप पढ़ रहे हो, तो बताइए पढ़ने के द्वारा आप क्या पढ़ रहे हो, बताइए क्या पढ़ रहे हो? आप कहोगे संस्कृत पढ़ रहे हैं। संस्कृत आपके मन में आया पहला नाम कि नहीं आया, तो संस्कृत आपका कर्म हो गया। अभी हम आपसे पूछ लेते हैं, एक प्रश्न पूछते हैं कि बताइए आपने क्या खाया, आज आपने दिन में क्या खाया? तो आप कहेंगे आज मैंने खीर खाई। तो खाने के द्वारा आपने, आप कौन थे, कर्ता थे, खाना आपकी क्रिया हो रही थी, लेकिन क्रिया के द्वारा आपने खाना किसको चाहा, खीर को खाया, खीर आपकी कर्म हो गई। सुबह से उठे तो सुबह से आपने क्या पिया, तो कोई कहेगा मैंने चाय पी, कोई कहेगा मैंने कॉफ़ी पी, कोई कहेगा मैंने तो दूध पिया, कोई कहेगा मैंने तो मिल्क शेक पिया, कोई कहेगा कि मैंने तो कोल्ड कॉफ़ी पी, दुनिया की जो भी चीज़। तो आप कौन हो गए? कर्ता। पीना क्या हो गई? आपकी क्रिया। आपने पीने के द्वारा क्या पीना चाहा? तो जो पीना चाहा वो आपका कर्ता हो गया, वो आपका कर्म हो गया। समझ गए? तो कर्ता का जो ईप्सित होता है वो कर्म कहलाता है। तो यहाँ पे जो हम दूसरी लाइन याद करते हैं, दूसरी लाइन के जो रूप बनाना सीखते हैं वो किस लिए बनाते हैं? कर्म के लिए याद करते हैं। क्या बनाने के लिए? संस्कृत में कर्म को परिवर्तित करने के लिए। तो हमारी कर्मणि द्वितीया, कर्मणि द्वितीया सूत्र कहता है कि कर्म जहां होगा उसमें आप द्वितीया विभक्ति के रूप बनाएंगे, उसको आप द्वितीया विभक्ति के अनुसार बनाएंगे। कर्ता को प्रथमा और कर्म को द्वितीया, ठीक है ना। तो जैसे कि अब हम यहाँ पे आपको कुछ जैसे वाक्य लिखें कि मैं चित्र बनाता हूँ, मैं चित्र बनाता हूँ, ठीक है। फिर कहोगे तुम विद्यालय जाते हो, मैं लड़का, लड़का लड़की को देखता है, ठीक है। तो बताइए अब इसमें कर्म कौन है? तो कहेंगे मैं, बोले नहीं मैं तो बनाने का काम कर रहा है, तो मैं कौन हुआ? मैं हो गया कर्ता। यहाँ पे काम क्या हो रहा है? बोले बनाना, रचना करना किसी चित्र की, तो ये क्या हो गया? बोले ये तो क्रिया हो गई। तो बोले क्रिया के द्वारा कर्ता क्या बनाना चाह रहा था? बोले चित्र को बनाना चाह रहा था, तो चित्र हो गया कर्म, ठीक है। फिर कहा तुम, तुम कौन हो? बोले कर्ता। क्रिया क्या कर रहे हो? जाने की। लेकिन जाने के द्वारा कहाँ जाना चाह रहे हो? विद्यालय। विद्यालय क्या हो गया? कर्म हो गया, ठीक है। लड़का, बोले लड़का कौन है? बोले देखने का काम कर रहा है। लड़का कौन हो गया? कर्ता। क्रिया क्या हो गई? देखना। लेकिन देखने के द्वारा वो देखना किसको चाह रहा है? लड़की को देखना चाह रहा है, तो लड़की क्या हो गई? कर्म हो गई। संस्कृत में कैसे बदलेंगे इनको? क्या कहा है? कर्मणि द्वितीया, कर्तरी प्रथमा, कर्मणि द्वितीया। तो मैं कौन है? कर्ता, कर्तरी प्रथमा। तो मैं को हम क्या बनाएंगे? अहम, प्रथमा विभक्ति एक वचन में अहम, ठीक है। बनाता हूं क्योंकि चित्र की हम रचना करते हैं अपने आप से, तो वो हो जाएगा रचयामि, ठीक है। ये हो गया, आमी लगा दिया। अच्छा, क्योंकि अहम था ना, इसलिए उत्तम पुरुष की क्रिया लगाई हमने, कौन सी? आमी आवह आमह, तो रच धातु में हमने क्या लगा दी? रचयामि, ठीक है, बन गया है। अब देख लेते हैं, हमने कहा अहम रचयामि। अब किसको बना रहा हूं? चित्र को बना रहा हूं, तो चित्र को क्या कहोगे?
चित्र को क्या कहोगे? बोले कर्मणि द्वितीय, कर्म में हम द्वितीय लगाते हैं। तो जब उसको क्या चित्र कहोगे? बोले नहीं, चित्र एक कैसा है? नपुंसक लिंगवाची शब्द है। और नपुंसक लिंग के हमने पढ़े थे रूप कि प्रथमा और द्वितीय में दोनों के समान बनते हैं रूप। फलम एक वचन के लिए फलम, द्विवचन के लिए फले और बहुवचन के लिए फलानी। तो अगर कर्म नपुंसक लिंग है तो उसके नपुंसक लिंग जैसे रूप बनाना, स्त्रीलिंग हो तो स्त्रीलिंग जैसे बनाना, न पुल्लिंग हो तो पुल्लिंग जैसे बनाना। तो लेकिन कहेंगे चित्र तो क्या है? नपुंसक लिंग है, तो हम क्या रूप बनाएंगे उसका? फलम फले फलानी जैसा। अब एक चित्र बना रहा है तो बोले अब इसमें देखो ये तो दोनों ही समान है, तो क्या करना है? लेकिन हमें हमें पता होना चाहिए कि हम कर्म बना रहे हैं तो इसीलिए हम द्वितीय विभक्ति का ही रूप ले रहे हैं, भले ही समान दिख रहे हैं लेकिन हमें पता होना चाहिए ना। तो कहेंगे अहम चित्र बन जाएगा फलम जैसा, सो हम कहेंगे चित्रम रचयामि, मैं चित्र बनाता हूँ। अब दूसरी बात पे आते हैं, लिखा है तुम विद्यालय जाते हो, तो तुम कौन हो गए? मध्यम पुरुष के कर्ता। कर्ता हो तो कर्तरी प्रथमा, तुम दोनों होते तो युवाम लिख देते, तुम सब होते तो यूयम लिख देते। बोले इसके अलावा कोई नहीं होता है? बोले नहीं, इसके अलावा तुम की कोई संस्कृत नहीं होती है। तुमको त्वम कहा जाता है, तुम दोनों को युवाम कहा जाता है, तुम सबको यूयम कहा जाता है। फिक्स है तो है, इसके अलावा नहीं है। कर्तरी प्रथमा है इसलिए युष्मत की केवल प्रथमा विभक्ति लगाई जा रही है। अब क्या कर रहे हो? जाने की क्रिया कर रहे हो। जाने को क्या कहा जाता है? गच्छ। क्रिया के अंत में क्या लगाएगा? त्वम ती तह अंति, बोले नहीं सी थ थ, तो सी लगा देंगे तो ये हो जाएगा सी, गच्छ सी, त्वम गच्छसि। कहाँ जाते हो? विद्यालय। विद्यालय शब्द कैसा है? अकारांत। और अब जब कर्म बनना है तो क्या कहेंगे? द्वितीय विभक्ति, तो विद्यालय भी बालक जैसा रूप बनेगा। अकारांत शब्द है, बालक जैसा रूप बनेगा तो द्वितीय विभक्ति में बालक बनता है बालकम, तो विद्यालय भी हो जाएगा हमारा विद्यालयम। ठीक है, चाहे तो अनुस्वार लगा दीजिए या फिर मां हलंत लगा दीजिए। ये मोनोस्वार जब संधि आप जब दसवीं कक्षा में पढ़ेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा। और जो बच्चे भाई पढ़ना चाहते हो तो हमने ये संधियां भी बना रखी हैं। कहीं जहाँ कहीं पे जो हमारा अनुस्वार है कभी माँ हलंत हो जाता है, कभी अनुस्वार में परिवर्तित हो जाता है संधियों के नियम से। लेकिन अभी हम आपको फिलहाल मोटी चीज़ तो बताएं, थोड़ी थोड़ी ऊपर ऊपर की चीज़ तो बताएं, फिर गहराई में अपन धीरे धीरे उतरेंगे। फिर तीसरा कहा कि लड़का लड़की को देखता है, तो लड़का कौन हो गया यहाँ पे? कर्ता, तो कर्तरी प्रथमा, तो कहा बालकः। देखना उसकी क्रिया है, देखने को क्या कहा जाता है? दृश्य धातु होती है जो चार लकारों में पश्य की तरह अपना रूप बनाती है। तो क्या कहेंगे इसमें? बालकः पश्य धातु में पीछे क्या लगाएंगे आप? प्रथम पुरुष की, मध्यम पुरुष की या उत्तम पुरुष की, कौन सी क्रिया लगाओगे आप? तीतः अंति लगाओगे, सीथः थ लगाओगे, आमी आवा आमा लगाओगे? तो कहेंगे भाई सी थ थ मध्यम पुरुष की है, आमी आवह आमह उत्तम पुरुष की है। और ये वीआईपी सीट पे कोई भी जनरल वाला नहीं बैठता है। जनरल कैटेगरी की क्रियाएं कौन सी हैं? बोले ती तह अंति है प्रत्यय जनरल वालों के लिए। तो क्या लगा दिया जाएगा? ती। क्यों? क्योंकि बालक एक वचन था, दो होते तो तह लगाते, बहुवचन होते तो अंति लगाते थे। अब लड़का लड़की को देखता है तो लड़की क्या हो गई इसकी? कर्म। लड़की को क्या जा, क्या कहा जाता है? बालिका। बालिका कहा जाता है। क्या कहेंगे? कर्मणि द्वितीया, तो बालिका हो जाएगा बालिकाम। क्या हो जाएगा? बालिकाम। तो एक चीज आपने देखी, बोले चित्रम विद्यालयम बालिकाम, सब में मामा हलंत आ गया। तो ऐसा क्या, ऐसा क्या परिवर्तन है कि सभी में, चाहे ये नपुंसकलिंग हो तब भी माँ हलंत आया, पुल्लिंग था तब भी माँ हलंत आया, और स्त्रीलिंग था तब भी माँ हलंत आया। तो ज्यादातर आप जितने भी शब्द रूप देखेंगे उसके द्वितीया का एक वचन देखिएगा। हम दो की और बहुवचन की बात नहीं कर रहे हैं, ये दोनों अलग-अलग बनते हैं, है ना, रूपों में बहुत अलग-अलग बनते हैं। लेकिन द्वितीया विभक्ति अगर एक वचन यानी कर्म अगर एक है, है ना, समाचार पत्र को पढ़ता हूं तो समाचार पत्र अगर एक है तो आपको कोई भी कर्म अगर एक वचन में हो तो उसमें आप उस मूल शब्द में माँ हलंत लगा दीजिए, आपका कर्म वो बन जाएगा। तो इस पाठ में हमें कर्म को ही सीखना है, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे यहाँ पे, अब समझ में आ गया कि कर्मणि कर्तरी प्रथमा और कर्मणि द्वितीया, और क्रिया किसके हिसाब से चलती है? कर्म के हिसाब से नहीं, क्योंकि काम को कौन कर रहा है? कर्ता कर रहा है, तो इसी के हिसाब से क्रिया लगाई जाएगी। समझ गए? तो चलिए अब यहाँ लिखा हुआ है, अब हमने ये और ये क्यों लिखे हुए हैं इनका, इसलिए कि अभी जो अपनी आपकी जो वाक्य लिखी है ना उनका अर्थ भी हम बता देंगे कि क्यों हम किसको क्या बोल रहे हैं। अब जैसे हमने इसको देख के कहा वृक्षे, और वृक्षे देख के हमने कहा कि वृक्ष पर, क्या आपने मन से बोला? नहीं। जरा सप्तमी विभक्ति में रूप देखिए, ये हो गई षष्ठी और ये हो गई सप्तमी। जरा सप्तमी विभक्ति में बालक का रूप देखिए, यहाँ उधर ना दिख रहा हो तो हम यहाँ लिख देते हैं बालके, बालकयोः और बालकेषु। तो सप्तमी विभक्ति एक वचन में बालक बनता है बालके, तो वृक्ष बन गया वृक्षे। सप्तमी विभक्ति जिसमें लगी होगी उसमें मैं और पर का अर्थ जोड़ दिया जाता है। ये विभक्तियां है ना, इनसे है ना उस शब्द में कुछ ना कुछ चिन्ह जुड़ जाते हैं। जैसे प्रथमा विभक्ति कर्ता के लिए है तो ने का अर्थ जोड़ देती है साथ में, द्वितीय विभक्ति है तो को का अर्थ जोड़ देती है। जैसे मैं बनाता हूँ किसको? चित्र को। तुम जाते हो कहाँ को? विद्यालय को। लड़का किसको देखता है? लड़की को। को का अर्थ जुड़ गया कर्म में।
तृतीया विभक्ति जब जहां पे अभी आएगी, अगले पार्ट में तृतीया विभक्ति आएगी, तो जिन शब्दों में तृतीया विभक्ति का रूप लगा होगा उसमें हम से या के द्वारा जोड़ेंगे। उसको जब हम हिंदी में परिवर्तित करने की प्रयास करेंगे तब उसमें अर्थ हम से या के द्वारा का जोड़ेंगे। जिसमें चतुर्थी विभक्ति लगी होगी उसमें हम के लिए का अर्थ जोड़ेंगे। जहां बालकाय लिखा होगा हम उसका अर्थ नहीं कहेंगे कि बालक के लिए। पंचमी जहां लगी होगी वहां से का अर्थ जोड़ेंगे, लेकिन अलग होने वाला है, यानी गांव से लड़का बाहर जाता है तो से अलग होने वाला पंचमी विभक्ति में जोड़ेंगे। षष्ठी जहां लगी होगी उसमें हम का की के का अर्थ जोड़ेंगे, कहेंगे बालक का, लड़की का, लड़के के, दुनिया के किसी का, नगर का, नगर का बालक है ये तो, ये तो शहर का बालक है, शहर की लड़की है ना, तो नगरस्य बालिका, शहर की लड़की, किसकी, नगर की लड़की है ना, तो शहर को क्या कहते हैं, नगर कहते हैं, नगरस्य बालिका हो गया। का की के का अर्थ किसे, कहाँ से जोड़ा, षष्ठी विभक्ति से। सप्तमी जहां लगेगी मैं पर का अर्थ आ जाएगा, तो कहा वृक्षे यानी वृक्ष पर। संति का अर्थ क्या होता है, है अस्ति स्तः संति क्या होता है, अस्ति यानी है, स्तः यानी दो है और संति यानी बहुत सारे हैं। वृक्ष पर है, क्या है अब बताइए, फलम है, फलाह है या फलानी है। तो क्योंकि अब आपको देखना है, ये कह रहे हैं वृक्ष पर, तो यहाँ पे तो सप्तमी लगी हुई है, तो इसके हिसाब से क्रिया चलेगी? बोले नहीं, क्रिया हमेशा प्रथमा के हिसाब से चलती है। किसके हिसाब से चलती है? जिस शब्द में प्रथमा विभक्ति होती है उसके अनुसार। अर्थात ये जो संति आया है वृक्ष के अनुसार तो नहीं आया होगा, तो वृक्ष किसी भी वचन में बना रहा है कोई फर्क नहीं पड़ता। हमें संति के लिए देखना है कि संति के लिए भाई जो हमारा कर्ता या हमारी जो संज्ञा है वो कौन सी आएगी, तो कहेंगे अस्ति आती है एक वचन के लिए, अस्ति एक वचन के लिए लगाया जाता है। एक वचन की संज्ञा होती तो हम कहते हैं बालकः अस्ति, बालिका अस्ति, है ना। और जैसे ही भाई बोले संख्या में कोई भी जो संज्ञा हो यानी कोई भी चीज जो दो हो जाती है तब हम स्तः लगा देते हैं, यानी बालकौ स्तः, बालिके स्तः, यानी दो लड़कियां हैं। और बहुत सारे होते हैं तब संति लगा देते हैं। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, संति के हिसाब से, संति के लिए हमें यहाँ फल के तीन रूप लिखे हैं। एक जगह लिखा है फलम, दूसरी जगह लिखा है फला और तीसरी जगह लिखा है फलानी। तो सबसे पहले हम इसको तो काटेंगे, सबसे पहले हम इसको गलत करेंगे। बोले क्यों करेंगे? क्योंकि फल में कभी भी अकारांत बालक जैसे रूप नहीं चलते हैं। प्रथमा और द्वितीया में जो रूप बनते हैं, यानी बालक फल के कितने भी रूप आप देख लोगे वो किस जैसे, बोले फलाह आपको कहीं नहीं मिलेगा उसमें, क्योंकि वो बढ़िया की मात्रा केवल पुल्लिंग वालों में लगाई जाती है, बढ़िया की मात्रा और विसर्ग। स्त्रीलिंग में भी आता है बालिका, लेकिन नपुंसक लिंग में नहीं आता। नपुंसक लिंग में क्या रूप बनता है, फलम फले फलानी। तो ये तो एक ने रूप ही गलत लिख दिया, तो हमने इसको पहले काट दिया। फिर कहा फलम, बोले एक वचन के लिए आता है फलम, चाहे प्रथमा लगी हो चाहे द्वितीया, तो फलम तो एक ही वचन में आता है, फलानी बोले बहुवचन में आता है। तो संति लगा हुआ है तो हम कौन सा कर्ता उठाएंगे, यहाँ पे कौन सी संज्ञा उठाएंगे, बहुवचन वाली। और रूप के अनुसार भाई नपुंसक लिंगवाची है तो फलानी उठाएंगे, बालक जैसा बालका नहीं उठाएंगे। बालक होता तो बालका संति लिख देते, बालिका संति लिख देते, लेकिन फलाह नहीं बनता, फल का रूप कभी बनता ही नहीं है। नपुंसक लिंग रूप अगर देखो तो फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, और फिर तृतीया से सप्तमी तक जरूर बालक जैसे होते हैं, ये हम मना नहीं करें कि बालक जैसे नहीं बनते हैं या पुल्लिंग जैसे नहीं बनते, लेकिन वो तृतीया से सप्तमी तक बनते हैं। नपुंसक लिंग के कोई भी रूप होते हैं जो अकारांत के, वो तृतीया से सप्तमी तक एक जैसे होते हैं, लेकिन प्रथमा और द्वितीया तो अलग होती है। ठीक है, तो इस तरह से हमने बहुवचन वाला अपना संज्ञा शब्द लगा दिया इसमें। अब कहते हैं छात्राः गच्छन्ति। अब छात्राः यानी छात्र एक नहीं है, दो नहीं है, बहुत सारे हैं। अब लड़के भी हो सकते हैं, लड़कियां भी हो सकती हैं। तो लिखा है छात्राः गच्छन्ति यानी छात्र जाते हैं। तो वो हमें ने कहा कि कर्ता भी मिल गया क्योंकि इसमें प्रथमा विभक्ति लगी हुई है, सो हमने पहचान लिया। छात्रः छात्रौ छात्राः या <clears throat> छात्रा, अगर आकारांत कोई लड़की है तो कहेंगे छात्रा छात्रे छात्राः, तो समझ लिया यानी पढ़ने वाले बच्चों की बात हो रही है, चाहे छात्र हो सकता है या छात्रा कोई भी हो सकती है इसमें। गच्छन्ति जाते हैं तो क्रिया भी हो गई, ठीक है। अब कर्ता हो गया, क्रिया हो गई, तो बचा क्या? बोले विद्यालय हो गया कर्म। क्या बन गया? बोले विद्यालय हो गया कर्म के कर, छात्र जाते हैं या छात्र जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं? विद्यालय को जा रहे हैं। तो विद्यालय अगर कर्म बन रहा है तो विद्यालय में हम द्वितीय विभक्ति लगाएंगे। तो विद्यालय बोले इसमें तो कोई विभक्ति ही नहीं लगी। विद्यालय बोले प्रथमा विभक्ति है, बोले कर्ता नहीं है तो हम प्रथमा नहीं लगाएंगे। तो हमारा जो रूप बनेगा वो क्या बन जाएगा? विद्यालयम। चाहे हलंत लगा दीजिए या अनुस्वार लगा दीजिए, विद्यालयम। तब, अब तब का अर्थ क्या होता है? तब हमारे युष्मद शब्द का रूप होता है, युष्मद यानी तुम, ठीक है। तो अर्थात इसमें तुम का तो अर्थ आप जोड़ ही लो, ठीक है। और तुम जो त्वम जो युष्मद शब्द होता है, जब वो षष्ठी विभक्ति में जाता है तब उसका रूप बनता है तब। अब षष्ठी विभक्ति लग रही है तो इसके साथ में या तो काकी की जोड़ दो या रारी जोड़ दो। तो तुम का तो सही समझ में नहीं आता है, तुम का अच्छा नहीं लगता इसलिए कह देते हैं तुम्हारा। कहा तुम्हारा, तब का अर्थ क्या निकला? तुम्हारा। तुम्हारा कुत्र अस्ति, तुम्हारा कहाँ है? क्या? बोले ग्रह, ग्रहम या ग्रह। तो इसमें गृह में तो क्या कोई कौन सी हमारी बोली गृह शब्द कैसा होता है? गृह शब्द हमारा कैसा होता है? गृहम गृहे गृह। तो यहाँ पे बताइए, अब जब ग्रह ग्रह जो शब्द है वो हमारा नपुंसक लिंग है तो उसके गृहम गृहे गृहाणी, गृहम गृहे गृहाणी, प्रथमा और द्वितीया का अगर दोनों का रूप देखेंगे तो क्या बनता है? गृहम गृहे गृहाणी। तो सबसे पहले तो हम ये ग्रह को हटा देंगे क्योंकि विसर्ग कहीं पे नहीं आता है। जब अकारांत शब्द है लेकिन नपुंसक लिंग है तो तृतीया से तो सप्तमी तक अगर बालक जैसे रूप हमें दिखाई देते तो, तो हम समझ लेते, लेकिन ये तो प्रथमा विभक्ति लगी है, अर्थात ये तो है नहीं। ग्रह में कोई विभक्ति है नहीं, गृहम शब्द सही हो जाएगा। लेकिन गृहम ही क्यों सही होगा? क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा है? तुम्हारा कहाँ है। अब यहाँ इसमें तुम्हारी में क्या लगी है? षष्ठी विभक्ति, अर्थात ये जो क्रिया है, जो क्रिया अस्थि आई हुई है वो इसके हिसाब से तो आई नहीं होगी। क्रिया उसके हिसाब से आती है जिसमें प्रथमा विभक्ति लगी होती हुई। तो यहाँ पे हम प्रथमा विभक्ति वाले ग्रह को ढूंढेंगे। तो ग्रह में प्रथमा विभक्ति गलत लगी हुई है क्योंकि पुल्लिंग जैसी लगा दी, इसमें कोई विभक्ति है ही नहीं और गृहम शब्द में हमारी सही विभक्ति आ रही है। तो इस तरह से हम सही अपने शब्द को पहचानेंगे। अच्छा, ये कर्म क्यों नहीं बना? क्योंकि यहाँ पे भाई काम करने वाला कोई भी नहीं है। यहाँ पे सिर्फ पूछा जा रहा है कि तुम्हारा घर कुत्र का अर्थ होता है कहाँ है, काम हो रहा है नहीं हो रहा ना, केवल पहचान आ रही है कि तुम्हारा घर कहाँ है, पहचान के लिए बात हो रही है ना। जहाँ पहचान हो रही होती है वहीं पे अस्ति स्तः संति हमारे आते हैं, नहीं तो कोई ना कोई क्रिया आ जाती है। अस धातु कहीं पे भी आए समझ जाना यहाँ पे तो केवल पहचान वाली बात हो रही है, अस्ति स्तः संति की लिखा हो तब। अब आगे लिखा है दूरदर्शनम पश्यामः। देखिए क्या लिखा है, पश्यामः दूरदर्शनम। तो दूरदर्शन को तो देखिए महलंत ने क्या बना दिया, कर्म बना दिया, द्वितीय विभक्ति लगी है, कर्म है। लिखा क्या है, पश्यामः। तो जो पश्य जो क्रिया है वो कर्म के हिसाब से तो चलती नहीं है। क्रिया हमेशा जो अंत की क्रिया होती है वो हमेशा कर्ता के अनुसार आती है। जैसा कि हमने बताया कि कर्ता जैसा जिस पुरुष वचन का होगा क्रिया वैसी आती है, अभी शुरुआत में इसीलिए बताया था। तो ये लिखा है पश्यामः, तो बताइए आमः कहाँ जोड़ा जाता है, किस क्रिया में जोड़ा जाता है, किस बताइए पुरुष के लिए। तो लट लकार की टेबल याद रखिए। प्रथम पुरुष के लिए क्या जोड़ा जाता है, ती तह अंति। मध्यम पुरुष के लिए सी थ थ, और उत्तम पुरुष के लिए कर्ता के लिए जोड़ा जाता है आमी आवह आमह। तो आमह जुड़ा हुआ है अर्थात उत्तम पुरुष का बहुवचन का कर्ता। उत्तम पुरुष का कर्ता कौन होता है, मैं उत्तम। तो मैं एक नहीं है, दो नहीं है, बहुवचन वाली क्रिया लगी है तो अहम नहीं होगा, आवाम नहीं होगा, वयम हमारा सही उत्तर बन जाएगा। हम कहेंगे वयम यानी हम हम सभी दूरदर्शनम पश्यामः, हम सभी दूरदर्शन देख रहे हैं, हम सभी दूरदर्शन देखते हैं, चाहे देखते कहें या देख रहे हैं, क्रिया यही आएगी, ठीक है। यानी बस बस होनी चाहिए, लट लकार की होनी चाहिए, यानी वर्तमान की बात होनी चाहिए, काम वर्तमान में हो रहा हो तब, ठीक है। बालिका गमिष्यति, अब लिखा है बालिका, बालिका यानी लड़की, प्रथमा विभक्ति करता है, गमिष्यति यानी जाएगी, यहाँ पे भविष्य काल की क्रिया आ गई है क्योंकि तीतः अंति अकेला लट लकार में होता है और उसके पहले अगर श्या लगाए तो समझ जाना वो गागी गे की बात कर रहा है। गम यानी जाना और गागी गे कह रहा है जाएगी, गागी गे लगा दीजिए उसमें क्रिया में। लड़की जाएगी, कहाँ जाएगी? बोले पाठशाला। जाने के द्वारा कहाँ जाना चाहेगी वो? पाठशाला जाना चाहेगी। तो पाठशाला को कर्मणि द्वितीय हम बनाएंगे तो पाठशाला बोले गलत, पाठशालाम पाठशा पाठशालम बोले नहीं, पाठशालाम बोले पूरा नाम लिखने के बाद मां हलंत आता है और कोई परिवर्तन नहीं आता है, तो हम लिखेंगे पाठशाला, ठीक है। ये हमारा हो जाएगा, इसका कर्म बना देंगे कि बालिका पाठशाला को जाएगी, यानी लड़की पाठशाला को जाएगी, ठीक है ना। पाठशाला कैसा शब्द है? आकारांत शब्द है। बालिका जैसा रूप लगा दो तब भी मां हलंत लगना है, अकारांत होता तब भी लगाते, नपुंसक लिंग होता तब भी लगाते, पुल्लिंग स्त्रीलिंग नपुंसक लिंग कोई भी हो, द्वितीय विभक्ति का एक वचन है तो केवल मां हलंत हमारा आ जाएगा। समझ गए? तो चलिए अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। तो ये हमारे उत्तर हो जाएंगे जो कि हमने आपको करवा दिए हैं। चलिए अब देख लेते हैं। अब अगर हम इनको हटा दें तो अब आप कर सब कर सकते हैं ना अपने आप से, हमने विभक्तियों की भी अर्थ बता दिए ना आपको। अब लिखा है सरोवरे, वही बात आ गई, सप्तमी विभक्ति लगी है, मैं पर का अर्थ जोड़ दिया, यानी सरोवर में, सरोवर में कमलानी, तो फलम फले फलानी, यानी फल कैसे हो गए? बहुत सारे हो गए। सरोवर में कमल क्या हो रहे हैं? विकसति, विकसतः या विकसंती, तो कमलम एक वचन होता तो विकसति लगाते, कमले दो वचन होता तो विकसतः लगाते, बहुत सारे हैं, कमलानी है तो विकसंती हम लगा देंगे, ठीक है। कर्ता के अनुसार आपको क्रिया इधर लगानी है। सरोवरे कमलानी विकसंती, वृक्षे यानी वृक्ष पर, विहगौ जैसे बनता है बालकः बालकौ, वैसे ही विहग, विहग का अर्थ होता है पक्षी, खग विहग, खग का अर्थ क्या होता है? पक्षी, और विहग का अर्थ भी होता है हमारा पक्षी, ठीक है ना। चिड़िया जो होती है ना, पक्षी होते हैं ना, उनको कहते हैं। तो कहेंगे वृक्षे यानी वृक्ष पर विहगौ, अब क्या हो गया? दो पक्षी हो गए, विहगः एक वचन, विहगौ दो वचन, विहगाह बहुवचन। तो कहेंगे वृक्षे विहगौ, वृक्ष पर पक्षी क्या कर रहे हैं? कूजति, एक कूज रहा है, कूजतः दो कूज रहे हैं, कूजंती बहुत सारे कूज रहे हैं। तो यहाँ कहेंगे विहगौ जब द्विवचन का है तो क्रिया भी आएगी हमारी कूजतः द्विवचन की, ठीक है।
फिर आगे लिखा है किम क्या, यूयम यानी तुम सब, यूयम को पकड़ो, यूयम क्या लिखा है, क्योंकि क्रिया लगानी है ना तो सिर्फ हमें कर्ता ढूंढना चाहिए। कर और कर्ता कैसे ढूंढा जाता है, जिसमें प्रथमा विभक्ति लगी हुई, कर्तरी प्रथमा, यानी आपको जो क्रिया लगाने के लिए आपको शब्द रूपों की पहली लाइन याद करनी पड़ती है, इसीलिए की जाती है। तो कहा यूयम, तो यूयम कहाँ आता है, तुम के रूप में आता है। त्वम युवाम यूयम, यूयम का अर्थ क्या होता है, तुम सब। एक नहीं है, दो नहीं है, बहुत बहुवचन है, तो हमारी क्रिया भी आएगी एक वचन वाली आएगी, सी थ थ, तो सी थ थ, तो एक वचन में लगाया जाता है सी, द्विवचन में थ और बहुवचन में थ। तो त्वम के लिए आता खेलिष्यसि, युवाम के लिए आता खेलिष्यथ और बहुवचन के लिए आ जाएगा खेलिष्यथ, खेलोगे। क्या तुम सभी क्रिकेट खेलोगे, तो यहाँ पे श्य लगा हुआ है ना, तो समझ लेना ये भविष्य काल की है। बाकी तीतः अंति सी थ ध आमी आवा आमह लट लकार की होती है, और लट लकार की इन प्रत्ययों के आगे जब स्या लग, लगा दिया जाए तो समझना ना ये भविष्य काल की हो गई, ये भविष्य काल की बात हो गई। क्या तुम सभी क्रिकेट खेलोगे, तो ये हो जाएगा हमारा खेलिष्यथ, सी थ थ, अकेला थ लग जाएगा, खेलिष्यथ। बालिका दर्पणे स्वप्रतिबिंबम, बालिका दर्पणे सप्तमी विभक्ति दर्पण में, लड़की दर्पण में यानी शीशे में, स्व यानी अपने, प्रतिबिंबम अपने प्रतिबिंब को, अपने ही रूप को क्या कर रही है, पश्यति देख रही है, पश्यतः दो देख रही हैं या पश्यंती बहुत सारी देख रही हैं। तो क्रिया के लिए हम कर्ता को पहचानेंगे कि ये एक वचन है, दो है या बहुवचन है। एक वचन बनती है बालिका, द्विवचन बनती है बालिके, बहुवचन बनती है बालिका। तो एक है तो क्रिया आ जाएगी हमारी पश्यति। ठीक है। सरोवरे कमलानि विकसन्ति वृक्षे विहगौ कूजतः किम यूयम क्रिकेटम, लिखा हुआ है क्या तुम क्रिकेट खेलोगे, और बालिका दर्पणे स्वप्रतिबिंबम पश्यति। अब यहाँ पे एक और चीज देख लीजिए, देखिए कर्मणि द्वितीया है या नहीं है। खेलने के द्वारा क्या खेलने की बात हो रही है, क्रिकेट को देखने की द्वारा किसको देखना चाह रही है, स्वप्रतिबिंबम को। दोनों ही कर्मणि द्वितीया से द्वितीया विभक्ति में बने हैं। तो इस तरह से ये हो जाएंगे इसके उत्तर। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं। लिखा है भिन्न प्रकृतिकम पदम चिन्होत। अब आपको अलग प्रकृति का यहाँ पे पद को चुनना है, यानी अलग स्वभाव वाले को। अब जैसे यहाँ पे जैसे हम आपसे कहें कि घोड़ा, गाय, बैल और शेर, तो आप कहोगे घोड़ा, गाय और बैल ये कैसे होते हैं, भाई शाकाहारी जंतु होते हैं। और शेर कैसा हो जाता है, मांसाहारी। अलग हो गया कि नहीं, उसका स्वभाव इनसे अलग हो गया कि नहीं, हो गया। तो ऐसे ही भिन्न प्रकृति के आपको यानी जिनका अलग स्वभाव हो ऐसे पद को आपको चुनना है। तो लिखा है अश्वः यानी घोड़ा, गजः हाथी, बिडालः बिल्ली या पादप यानी पौधा। भिन्न प्रकृति क्या हुई, पादपः।
फिर लिखा लता यानी बेल, बेलें, लता, वृक्ष पेड़, कुसुमानी, कुसुमानी यानी कुसुम, कुसुम किसको कहा जाता है? फूल को, तो बहुत सारे फूल, या शीघ्रम जल्दी, तो बताइए भिन्न प्रकृति क्या हुई? शीघ्रम। आगे देखिए नारिकेलम नारियल, आम्रम आम, मिष्टान्नम यानी मिठाई, अमृत फलम यानी हमारा नाशपाती। अब बताइए इनमें से अलग कौन सा हुआ? तो कहेंगे नारिकेलम, नारियल, आम और हमारा नाशपाती, ये सब हो गए हमारे को फल, तो मिष्टान्नम यानी मिठाई अलग प्रकृति की हो जाएगी। अब देखिए ये जो वृक्षा हमने पाठ पढ़ा था तो इसमें क्या पढ़ा था हमने कि वृक्षा कैसा लगते हैं, देखते हैं अपने बिंब को जल में। ऐसा लगता है कि जो सरोवर का जल है उसमें वृक्ष अपने बिंब को देख रहे हैं, यानी अपने आप को देख रहे हैं, अपनी परछाई को देख रहे हैं, अपनी छाया को देख रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए वनम यानी वन यानी जंगल, जन्म यानी व्यक्ति, ठीक है। अब आगे लिखा है यानी जन को, बिंबम यानी बिंब को, और जलम यानी जल को। तो यहाँ पे बताइए कि कौन सी चीजें हमारी किसके हिसाब से, वृक्षा जो पाठ है उसके हिसाब से कौन कौन से लग रहा है कि वन, बिंब और जल, ये तो पाठ से संबंधित हैं। अलग क्या हो गया भिन्न प्रकृति इसमें, जन यानी व्यक्ति को, व्यक्ति के बिंब को तो देखते नहीं है, किसको देखते हैं? वृक्ष, वन में, वन के जल में अपने बिंब को देखते हैं। तो यहाँ पे जन्म हमारा क्या हो जाएगा, भिन्न प्रकृति का शब्द हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अधोदत्तानाम तालिकाम पूरयत, नीचे दी हुई आप तालिका को पूरा कीजिए। अब यहाँ क्या लिखा है, विहगाह, क्या लिखा है, विहगाह। अब समझ लीजिए ये बड़े आ की मात्रा और विसर्ग आया है, अर्थात इसका मूल रूप क्या है, विहग। तो अगर बड़े आ की मात्रा और विसर्ग है तो ये कहाँ बनाया जाता है, शब्द रूप की बात आ गई है। तो ये बहुवचन का रूप बना हुआ है प्रथमा विभक्ति के, तो इसका आपको द्विवचन और एक वचन लिखना है। तो क्या बनेगा, बोले एक वचन में बनता है केवल विसर्ग आता है तो विहग बन जाएगा, विहग, विहगह, विहगह। द्विवचन में लिखेंगे आप विहगौ और बहुवचन में लग जाएगा विहगाह। अब ऐसे ही वीर को बनाएंगे तो वीर बन जाएगा हमारा वीरह, वीरौ और वीराह। आगे देखेंगे छात्रम। अब देखिए ये हो गई हमारी कौन सी प्रथमा विभक्ति की बात। अब छात्रम, छात्र शब्द में मां हलंत आ गया, अर्थात अब आना है हमारा जो शब्द रूप है उसकी द्वितीय विभक्ति यानी दूसरी लाइन की बात। दूसरी लाइन में छात्र बन गया छात्रम, तो द्विवचन में क्या बनेगा? छात्रौ, और बहुवचन में बन जाता है छात्रान। यानी जैसे बालक, बालकम बालकौ बालकान, तो छात्र बन जाएगा छात्रम छात्रौ छात्रान। अब देखिए ऐसे ही पादप शब्द बना है, पादप, पादप यानी पौधे, पादपान लिखा हुआ है, तो इसका एक इसका एक वचन और द्विवचन क्या बनेगा द्वितीय विभक्ति में? आप कहेंगे क्योंकि ये द्वितीय विभक्ति का बहुवचन है, आन कहाँ लगा, लगाया जाता है? द्वितीय के बहुवचन में, अर्थात आपको द्वितीय का एक वचन और द्विवचन लिखना है। तो आप क्या लिखेंगे? पादपम, पादपम, द्विवचन में बनाएंगे आप पादपौ और पादपान, यानी पौधों को। अर्थ क्या निकलेगा? पौधे को, दो पौधों को और बहुत सारे पौधों को। ठीक है, आगे देखिए, अब ये हो गए कौन से हमारे अकारांत शब्द। ये देखिए वीर, वेहग, वीर, छात्र, पादप। ध्यान कीजिए प्रथमा और द्वितीय की लाइन याद करवाने का प्रयास किया गया है इसमें, क्योंकि प्रथमा विभक्ति में जैसे बालक अकारांत शब्दों की बात हो रही है, तो बालक अपना रूप क्या बनता है, बनाता है बालकः, बालकौ और बालकाः। और द्वितीय विभक्ति में क्या बनता है बालक का रूप? बालकम, बालकौ, बालकान। ठीक है, ये हमारे कौन से हो गए? पुल्लिंग वाले शब्द जो अकारांत होते हैं। कैसे होते हैं? अकारांत होते हैं। अब चलते हैं, अब आ चुके हैं हम दूसरे उस पे। देखिए ये तो हमने उत्तर आपके बता ही दिए हैं, तो ये अपने उत्तर इस प्रकार से लिख लीजिए। अब चलते हैं हम अगले उस पर। भाई अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है? अगला प्रश्न कह रहा है, यहाँ लिखा है मित्र, मित्र लिखा हुआ है, मित्राणी लिखा हुआ है, तो अर्थात अंत में हमें आनी दिख जाए तो समझ जाना ये फल वाली लाइन जैसी बन रही है, यानी नपुंसक लिंग शब्द बन रहे हैं। तो नपुंसक लिंग अकारांत शब्द अपने प्रथमा द्वितीया में क्या रूप बनाते हैं? फलम फले फलानी प्रथमा विभक्ति में भी बनाते हैं, फलम फले फलानी, और द्वितीय विभक्ति में भी बनाते हैं अपना रूप फलम फले और फलानी। तो यह हमारा मूल रूप क्या है? मित्र, क्योंकि आनी आनी हटा दो तो जो चीज बचती है वो मूल रूप होती है उसकी। तो क्या बना है? मित्र। तो मित्र बन जाएगा एक वचन में मित्रम, द्विवचन में बन जाएगा मित्रे और बहुवचन में बन जाएगा मित्राणी। ऐसे ही कुसुम, अब चाहे ये मान लो चाहे हम प्रथमा की बना रहे हो या द्वितीय की, क्योंकि बनने तो समान ही है। कुसुम बनेगा कुसुमम, कुसुमे, कुसुमानी। ठीक है, फिर आम्र क्या बनेगा? आम्रम, आम्रे और आम्राणी।
फल फल क्या बनेगा? फलम, फले और फलानी। ठीक है, इस प्रकार से ये अपने नपुंसक लिंग के प्रथमा द्वितीय हो गई। ठीक है, अब इसमें हमें क्या करना है? लिखा हुआ है आकाशे खगा उत्पतंती, तो इसमें आपको क्या ढूंढना है? प्रश्न पढ़िए, अधोदत्तेषु यानी अधो, अधः, अध का अर्थ क्या होता है? अध का अर्थ होता है नीचे, दत्त यानी दिए हुए में, और वाक्येषु सप्तमी विभक्ति लगी है, मैं का अर्थ जोड़िए, अधोदत्तेषु वाक्येषु नीचे दिए हुए वाक्यों में कर्तृपदम कर्म पदम चा चित्वा लिखत, यानी कर्तृपद और च का अर्थ क्या हुआ? और कर्म पद को चुनकर लिखिए। तो अभी हमने आपको सिखा दिया है कि कर्म पद कैसे ढूंढा जाता है। तो यहाँ अब देखिए विभक्ति से पहचानेंगे कि कर्म कौन सा है, कर्ता कौन सा है। अब आकाश शब्द लिखा है, आकाश क्या आकाशम लिखा है क्या? नहीं लिखा। क्या लिखा है? आकाशे। बताइए कौन सी विभक्ति है इसमें? सप्तमी विभक्ति। तो क्या ये कर्ता है? बोले नहीं। क्या ये कर्म है? नहीं, क्योंकि कर्तरी प्रथमा कर्मणि द्वितीया। ध्यान कीजिए, लिख लीजिए, कर्तरी प्रथमा यानी शब्द रूप की पहली लाइन का अगर जो रूप होगा वो कर्ता बनेगा, जिसमें द्वितीया विभक्ति लगी हुई होगी, जो शब्द रूप की दूसरी लाइन जो बनती है द्वितीया विभक्ति वाली, वो कर्म के लिए होती है। तो सप्तमी विभक्ति लगी है आकाश में, तो यहाँ पे आकाश क्या कर्ता बना? बोले नहीं बना। कर्म बना? नहीं बना। चलिए तो छोड़ो इसको, आकाश को रहने देते हैं। अब क्या लिखा है? खगाह यानी पक्षी। खग क्या होते हैं? पक्षी। और बहुवचन वाले रूप लगे हैं, यानी प्रथमा विभक्ति इसमें लगी हुई है। जैसे बालकः बालकौ बालका, तो खगः खगौ खगाह, यानी प्रथमा विभक्ति लगी हुई है इसमें। तो ये क्या बन गया हमारा? कर्ता। तो हम कहेंगे खगाह इसमें कौन है? कर्ता है। क्रिया छांटनी होती तो उत्पतंती आप क्रिया लिख देते कि खग इसमें कौन है? कर्ता है, क्योंकि इसमें प्रथमा विभक्ति लगी हुई है और क्रिया उत्पतंती हो रही है, तो, तो इसमें कर्म हमारे पास नहीं है। ठीक है, जरूरी नहीं है कि हो ही हर वाक्य में कर्म। अब लिखा है वृक्षे यानी वृक्ष पर, फिर से देखिए इसमें सप्तमी विभक्ति लगी है, अर्थात ना तो ये कर्ता है ना कर्म है। पर्णानि संति, पर्ण है यानी पत्ते हैं, पर्ण का अर्थ क्या होता है? पत्ता, और बहुवचन लगा है फलम फले फलानी, ध्यान कीजिए प्रथमा विभक्ति का बहुवचन है, क्योंकि संति है ना, संति कह रहा है कि इसमें प्रथमा विभक्ति है। अगर इसमें प्रथमा नहीं होती तो अस्ति स्तः संति इसके हिसाब से नहीं आया, ये बहुवचन है इसीलिए यहाँ पे बहुवचन है। एक दूसरे का पता भाई आस पड़ोस के बता ही देते हैं ना, तो ये संति ने बता दिया कि इसमें प्रथमा विभक्ति है, क्योंकि सप्तमी विभक्ति भाई प्रथमा जिसमें होती है क्रियाएं उसी के अनुसार बनाई जाती हैं। द्वितीया से सप्तमी तक किस कोई भी विभक्ति लगी होगी उससे क्रिया को कुछ नहीं करना। तो संति जो क्रिया आई हैं, हूँ, हो का अर्थ बताने वाले अस्ति स्तः संति जो होते हैं वो किसके अनुसार आते हैं जिसमें प्रथमा विभक्ति लगी होती है। अच्छा, अर्थात यानी पर्ण में प्रथमा विभक्ति है, क्योंकि ये बहुवचन है और ये बहुवचन है, दोनों बहुवचन है, तो समझ लिया है कि दोनों दोनों बहुएं हैं, एक जैसी हैं, तो मतलब कि <laughs> यहाँ पे पर्ण में क्या लगी हुई है हमारी प्रथमा विभक्ति और कर्तरी प्रथमा, तो ये क्या हो जाएगा हमारा पर्णानि। ठीक है, पर्णानि कर्ता हो गया, कर्म है क्या इसमें? नहीं है। ठीक है, आगे देखते हैं, छात्र प्रथमा विभक्ति लगी है, अर्थात ये हो गया हमारा कर्ता। पुस्तकम, पुस्तक में क्या लगी है? द्वितीय विभक्ति। पठति यानी पढ़ता है, तो ये तो हो गई क्रिया, क्रिया तो छांटनी नहीं है, हमें कर्म पद छांटना है। तो छात्र कर्ता हो गया, पढ़ने की क्रिया हो गई, क्या पढ़ रहा है वो? पुस्तक को, तो पुस्तक हो गया कर्म, और देखिए द्वितीय विभक्ति लगी है पुस्तकम, तो पुस्तकम उसका कर्म पद हो गया। ठीक है, छात्र पुस्तकम पठति। अब आगे लिखा है वयम यानी हम, प्रथमा विभक्ति है, अहम आवाम वयम प्रथमा विभक्ति के रूप बनते हैं अस्मद शब्द के, तो कहा प्रथमा विभक्ति है, कर्ता हो गया। आगे देखिए लिखामह क्रिया हो गई, लिखने के द्वारा क्या लिख रहे हैं? लेखम, द्वितीय विभक्ति, तो ये हो गया हमारा लेखम। ठीक है, आगे लिखा है जनाह विदेशम गच्छन्ति, जनाह यानी बहुत सारे लोग, प्रथमा विभक्ति का बहुवचन लिखा है, जैसे बालकः बालकौ बालकः, जनः जनौ जनाः, तो यहाँ पे जनाह क्या हो गए? प्रथमा विभक्ति के, प्रथमा विभक्ति से कर्ता। गच्छन्ति क्रिया इसके अनुसार आई है, जिसके अनुसार क्रिया लगी हुई समझ लेना कि वही करता है। देखिए आमह लगी हुई थी क्रिया, कि क्या लिखी थी? आमह, तो आमी आवह आमह किसके लिए आती है? उत्तम पुरुष बहुवचन की, तो उत्तम पुरुष का बहुवचन ये लिखा हुआ था। पठती पठता पठंती छात्र के अनुसार आया था। ठीक है, आगे देखिए जनाह जाने के द्वारा कहाँ जा रहे हैं? बोले विदेश को, तो विदेश हो गया आपका कर्म, तो आप क्या लिखेंगे? विदेशम गच्छन्ति। वृक्षाः वनम रचयन्ति यानी वृक्ष वन की रचना करते हैं, तो वृक्षाः प्रथमा विभक्ति कर्ता हो गए। शब्द रूप याद करना बेटा बहुत जरूरी है, शब्द रूप याद नहीं करोगे संस्कृत समझ में नहीं आएगी, धातु रूप याद नहीं करोगे संस्कृत नहीं पकड़ पाओगे, है ना। भाषा को सीखना है तो भाई आपने जब इंग्लिश और हिंदी सीखी थी तब भी तो सीखा था ना कि क म ल दोनों को मिला के कमल बनता है, इसको कमल कहते हैं, इसको बस कहते हैं, इसको सेब कहते हैं, संतरा कहते हैं, शब्द तो सीखे थे ना। तो यहाँ पे भी शब्द के रूप तो सीखने पड़ेंगे ना भाई, जब हम कोई भाषा सीख रहे हैं ना। रचयंती वृक्षाः रचयंती, ठीक है। तो इस तरह से ये आपके हो जाते हैं कर्तरी और कर्म, ठीक है। सॉरी, रचयंती क्रिया हमने लिख दी थी, वनम अपना कर्म हो जाएगा यहाँ पे।
ये जो हमारी क्रिया थी, हमने क्रिया लिख दी, हमें कर्म ढूंढना था, तो कर्म क्या, किसकी रचना करते हैं, वन की रचना करते हैं, तो वनम यहाँ पे हमारा सही उत्तर बन जाएगा। कर्मणि द्वितीय, कर्म में द्वितीय विभक्ति होनी चाहिए। आगे लिखा हुआ है अधोदत्तान प्रश्नान उत्तर, जो आपके पाठ में प्रश्न आए हैं उनको हमने दिया हुआ है। प्रश्न बताइए, वृक्षाः पादपैः कम स्पृश्यन्ति, लिखा हुआ है वृक्ष पैरों के द्वारा किसको छूते हैं। अब कम शब्द फिर से देखिए, एस जैसे अभी हमने द्वितीय विभक्ति आपको किसमें बताई, शब्दों में बताई ना, संज्ञा शब्दों में बताई, आकारांत शब्दों की द्वितीय बताई, आकारांत की बताई और नपुंसक लिंग की बताई। ऐसे ही जो किम शब्द होता है ना, किम का अर्थ क्या होता है, क्या या कौन, इसके भी शब्द रूप बनते हैं, इसके भी शब्द रूप बनते हैं। तो अपन सिर्फ अभी प्रथमा द्वितीय ले लेते हैं। तो पुल्लिंग के लिए जो किम शब्द होता है, प्रथमा और द्वितीय में जो अपना रूप बनाता है वो क्या बनाता है, पुल्लिंग के लिए बात हो रही है, तो यहाँ आएगा कह, कऊ, के, पुल्लिंग की बात। द्वितीय विभक्ति में बनाएगा कम, कऊ और कान। फिर किम स्त्रीलिंग के लिए केवल अभी दो दो विभक्तियां बता रहे हैं, सभी की साथ साथ विभक्तियां हैं, और ऐसे घबराना नहीं कि अब हम किम के भी शब्द रूप याद करें, तो बालक के याद कर लिए ना तो ये याद हो जाएंगे। जैसे बाल हटा दो तो बचा कह, बाल कह तो कह, बाल कऊ तो कऊ, कऊ बचा अकेला। बस यहाँ पे परिवर्तन हो जाता है कि बाल काह बनता है बहुवचन में, लेकिन यहाँ बनता है कि। फिर देखिए बालकम तो बाल हटाया कम, बालकौ तो कऊ, फिर बालकान तो बाल, बाल हटाया कान बचा। तो भाई पुल्लिंग जैसे बालक जैसे किम के पुल्लिंग के रूप बन जाते हैं, बालिका जैसे बिल्कुल सेम टू सेम स्त्रीलिंग के बन जाते हैं। प्रथमा विभक्ति में क्या रूप बनता है बालिका का, बालिका बालिके बालिका, तो बाली हटा दो बचा का, बाली हटा दो द्वितीय द्विवचन में बचा के और बहुवचन में काह। फिर इस यहाँ पे आएंगे द्वितीय विभक्ति की बात करेंगे तो बचेगा बालिका का बाली हटा तो बचा काम, फिर बालिके और बालिकाह, ये रूप बने स्त्रीलिंग के लिए। और किम के नपुंसक लिंग के लिए क्या बनते हैं प्रथमा द्वितीया में, किम के कानी, किम के कानी, किम के कानी, जैसे फलम फले फलानी, ऐसे ही किम के कानी, ठीक है। अब हमने ये क्यों बताया, ये इसलिए बताया कि प्रश्न के उत्तर ध्यान कीजिए, रटने की हमें आपको आदत हमें डालनी नहीं है। संस्कृत में हमें आपको रटना नहीं सिखाना है, हमें आपको समझ आपके अंदर विकसित करनी है। कैसे कि आप प्रश्न के उत्तर आप रटे नहीं, आप अपने स्वयं से आप दे पाए। वो कैसे दे पाएंगे, आप इस पूरे प्रश्न को पढ़िए, उसमें कहीं ना कहीं प्रश्नवाचक शब्द मिलेगा। प्रश्नवाचक शब्द आप किम के जब शब्द रूप याद करेंगे तो आपको सारे प्रश्नवाचक शब्द मिल जाएंगे। कुछ कुछ अलग होते हैं, जैसे कुत्र यानी कहाँ, कुतः यानी कहाँ से, आ, कदा यानी कब, है ना। तो ये जो कुछ कुछ शब्द होते हैं, कति यानी कितने, तो कुछ हमारे अव्यय में मिल जाते हैं प्रश्नवाचक शब्द और बाकी के हमें किम में मिल जाते हैं। किम के शब्द रूप याद करोगे सारे प्रश्नवाचक शब्द मिल जाएंगे। ये प्रश्नवाचक शब्द आपको उत्तर बता देते हैं कि उत्तर आपको जो लिखना है उसको किस तरह से लिखना है। तो देखिए क्या लिखा है, वृक्षा यानी वृक्ष, पादैः यानी पैरों के द्वारा, क्योंकि पाद शब्द में क्या लगा हुआ है, पैद, पाद का अर्थ पैर, उसमें तृतीया विभक्ति बहुवचन लगा हुआ है, यानी पादों के द्वारा, पैरों के द्वारा। कम, अब कम को पहचानिए कि कम कहाँ से आया। कम हमारा आया है पुल्लिंग के शब्दों में से आया है। द्वितीय विभक्ति के एक वचन रूप में कम बनाया जाता है, अर्थात आप इसकी तीन चीजें पहचानेंगे इस प्रश्नवाचक शब्द की, आप उत्तर बना लेंगे अपने आप से। कैसे? आप केवल तीन चीजें पहचानिए, लिंग, विभक्ति और वचन। ये किस लिंग में से आया? पुल्लिंग में से आया। कौन सी विभक्ति इसमें से? द्वितीय विभक्ति। वचन कौन सा है? एक वचन। अर्थात जो उत्तर बन रहा है उसमें आपको पुल्लिंग वाला आएगा और उसमें द्वितीय विभक्ति एक वचन का आपको रूप लगाना है, अर्थात वो निश्चित ही कर्म है। उत्तर हमारा कर्म आने वाला है क्योंकि उसमें द्वितीय विभक्ति एक वचन का रूप लगाना है। तो क्या लिखेंगे? वृक्ष पैरों के द्वारा किसको छूता है? तो आप क्या कहेंगे कि इस कम के स्थान पे आप जो शब्द लिखने वाले हैं उसमें आप द्वितीय विभक्ति एक वचन लगा देंगे। तो आप बाकी सारी चीजें तो प्रश्न से ही लिख देंगे। वृक्षाः पादैः किसको छूते हैं? पाताल को छूते हैं। तो पाताल शब्द में द्वितीय विभक्ति एक वचन लगा देंगे और स्पृशंति आप लिख देंगे, आपका उत्तर बन जाएगा। अगर आपने पाठ पढ़ा है और हिंदी में आपको अर्थ पता है कि वृक्ष अपने पैरों के द्वारा पाताल को स्पर्श करते हैं, तो आप कहेंगे कि किसको छूते हैं? आपने हिंदी में तो याद कर लिया कि पाताल को छूते हैं। तो पाताल शब्द को संस्कृत में लिखने के लिए क्या करेंगे? इससे पूछेंगे बताओ हम कौन सी विभक्ति लगा दें। वो कहेगा कि अगर मुझ में द्वितीया विभक्ति लगी है तो जो उत्तर है उसमें भी द्वितीया लगाओ, और द्वितीया विभक्ति अगर एक वचन में लगानी है तो मां हलंत लगा दिया, आपका उत्तर बन जाएगा। ठीक है, फिर से देखिए, अब लिखा है के वनम रचयंती, कौन वन की रचना करते हैं? के वनम रचयंती। अब जो के है वो भाई तीन जगह आता है, एक तो यहाँ आता है, यहाँ आता है, यहाँ आता है, यानी पुल्लिंग में भी के आता है, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग में के आता है। अंतर क्या है? बोले ये वाला जो के है वो द्विवचन का है, ये वाला के है जो बहुवचन का है। तो क्रिया हमें बताएगी कि ये वाला जो के बैठा हुआ है वो बहुवचन का है या द्विवचन का। तो तीतः अंति, अंति ने बताया कि ये जो के है वो बहुवचन वाला के उठाया गया है। अर्थात इस अब के से क्या चीजें पहचानोगे आप, पूछोगे बताओ आप कहाँ से आए हो, वो कहेगा पुल्लिंग का हूं मैं, मुझ में प्रथमा विभक्ति और बहुवचन लगा हुआ है। अर्थात आपको क्या पूछना है उससे, लिंग, विभक्ति और वचन, ये तीनों चीजें पूछ लें। अर्थात अब इसका हमें उत्तर जो मिलने वाला है वो पुल्लिंग का होगा ही, निश्चित होगा, और उसमें आपको प्रथमा विभक्ति बहुवचन का उसका रूप लिख देना है। तो के वनम वनम रचयंती, कौन वन वन की रचना करता है, वनों वनों को रचता है। कौन रचते हैं, कौन रचना करते हैं वन की, वृक्ष। तो वृक्ष जो शब्द है वो पुल्लिंग का है, मिल गया। प्रथमा विभक्ति लगाओगे और बहुवचन में उसका क्या रूप बनेगा, वृक्षः, वृक्षौ, वृक्षाः। तो के के स्थान पे वृक्षाः लगा के आप बाकी की सारी चीजें लगा दोगे, आपका उत्तर बन जाएगा प्रश्न से उठा के, वृक्षाः वनम वनम रचयन्ति। ठीक है ना बेटा, कोई भी आप लोग बिल्कुल रटने की कोशिश मत करो, क्योंकि अगर आपने वृक्षाः लिख दिया और अगर आपने विसर्ग नहीं लगाए तो आपका उत्तर गलत हो जाएगा और आपको मार्क्स आधे मिलेंगे। टीचर समझ जाएंगे कि आपने रटा है इसीलिए आपको विसर्ग याद नहीं रहे। नहीं तो अगर आपको आपने समझ से लिखा होता तो आप कहते कि अगर प्रथमा का बहुवचन बन रहा है रूप, तो जैसे बालक बालकः बालकौ बालकाः बनाता है प्रथमा के बहुवचन में, तो वृक्ष भी वृक्षाः बनाएगा। तो समझ से उत्तर देना है, ठीक है ना। फिर देखिए के शाखा दोलायाम, कौन शाखा के, यानी शाखा यानी टहनियों के, दोलायाम दोला पर, दोला यानी झूला, और दोला आकारांत शब्द है, याम शब्द सप्तमी विभक्ति में लगता है उसमें। बालिका का सप्तमी विभक्ति का रूप देखेंगे, अर्थ बनता है, रूप बनता है बालिका याम। अर्थ क्या बनाता है, पर का अर्थ, यानी कौन शाखा के झूले पर आसीना, कौन कौन शाखा के झूले पर बैठते हैं बताइए, यानी जो टहनियां हैं उनके झूले पर कौन बैठते हैं। तो यहाँ पे आसीनाह शब्द हमें बताएगा कि ये जो के है वो बहुवचन वाला है। बोले हाँ बहुवचन वाला है, बहुवचन वाला है तो क्या आना चाहिए, बोले पुल्लिंग का होना चाहिए और उसमें प्रथमा विभक्ति बहुवचन लगाना है। तो पक्षी को क्या इसमें पाठ में कहा गया है, विहग, विहग भी कह सकते हो, खग भी कह सकते हो, और आपको उसमें प्रथमा विभक्ति बहुवचन लगा देना है। तो आप कहेंगे खगाह या विहगाह, विहगाह शाखा दोलायाम आसीना। ठीक है, इस तरह से ये रूप बन जाएंगे। इस तरह से उत्तर देना है, कोई कठिन बात नहीं होती है, लेकिन बस हमें थोड़ी सी चीजों को समझना पड़ता है। ठीक है, वृक्षाः यानी वृक्ष, स्वच्छाया संस्तरणम प्रसारे किम कुर्वन्ति, वृक्ष स्व यानी अपनी, स्व।
छाया, अपनी छाया को, यहाँ पे छत्व विधान एक हमारी संधि आती है जिसके वजह से यहाँ पे चा का आगमन हुआ है। लिखा है स्व यानी अपनी, छाया अपनी छाया के संस्तरणम, अपनी छाया के बिस्तर को प्रसार्य यानी फैला करके, प्रसार का अर्थ क्या होता है? फैलाना, प्रसार्य यानी फैला करके किम कुर्वन्ति क्या करते हैं। अब ये जो किम शब्द है क्या का अर्थ बता रहा है, क्योंकि यहाँ पे प्रथमा विभक्ति है क्या, और करने में यहाँ पे क्रिया के बारे में पूछा गया कि क्या करते हैं, क्या करते हैं, तो आप कहेंगे वृक्षाः, उत्तर पूरा वहीं से आएगा, वृक्षाः स्वच्छाया संस्तरणम यानी अपनी छाया के बिस्तर को प्रसार्य बिछा करके सत्कारम कुर्वन्ति। तो सत्कार क्या करते हैं? बोले सत्कार करते हैं। तो सत्कार वही हमारा किम जैसा बनेगा, जैसे फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, दोनों विभक्तियों में रूप एक जैसा रहता है, तो किम के स्थान पे भी हम फलम सत्कार शब्द का प्रयोग कर देंगे, सत्कारम सत्कार को करते हैं। किम ये हमारा कौन सा है? बोले द्वितीय विभक्ति वाला। बोले क्यों? क्योंकि यहाँ पे किसको करते हैं, प्रसार करके क्या करते हैं या किसको करते हैं, तो आप कहेंगे सत्कार को करते हैं, तो द्वितीय विभक्ति का रूप यहाँ पे आ जाएगा। कर्म की बात पूछी गई है, क्योंकि वृक्ष हो गए कर्ता, वो करने का काम कर रहे हैं, अब लेकिन किसको कर रहे हैं, करने के द्वारा क्या करना चाह रहे हैं, बोले सत्कार, तो उनका कर्म हो गया। ठीक है। वृक्षाः किम पवन पिबंती, वृक्ष जो है वो क्या पीते हैं, क्या पीते हैं या क्या पी रहे हैं, तो आप कहेंगे किम शब्द, फिर से देखिए कर्ता है और क्रिया है, कर्ता है और क्रिया है, तो अर्थात ये जो प्रश्न आ रहा है वो किसके लिए आ रहा है, हमारे कर्म के लिए आ रहा है। किम, किम यहाँ पे दोनों जगह एक जैसा बनता है, लेकिन फिर भी इधर हमें अर्थ पता चल रहा है कि ये द्विवचन वाला है। कोई बात नहीं, हमें तो जैसे फलम फलम दोनों में एक जैसा बनता है, वैसे ही हमारा नपुंसकलिंग वाला शब्द दोनों में एक ही जैसी विभक्ति बनाएगा। तो कहेंगे वृक्षाः यानी वृक्ष पवन को और जल को पीते हैं, तो पवन भी क्या हो जाएगा द्वितीय विभक्ति वाला, पवनम, और जल भी हो जाएगा जलम। और बीच में लगाना है तो चा लगा दीजिए, बीच में चा कभी भी नहीं लगाया कीजिए। दो शब्दों को अगर जोड़ना है, जैसे हम कहते हैं माता और पिता, हिंदी में और बीच में लगता है, लेकिन संस्कृत में कहते हैं माता पिता च, च बाद में लगा देते हैं। ठीक है, तो हम कहेंगे पवनम जलम च पिबंती। समझ गए। अब देखिए चले लिखा है रेखांकित पदम संशोध्य लिखत, रेखांकित पद को संशोधित करके लिखना है यानी सही करके लिखना है। लिखा है बालकः पिबति, बालक पीता है, किसको? फल रस को। तो फल रस शब्द कैसा बन जाएगा? फल रसम। तो हम यहाँ पे लिख देंगे, क्योंकि ये हमारा कर्म बन रहा है तो कर्मणि द्वितीय विभक्ति लगा के हम लिख देंगे फल रसम। किम त्वम, क्या तुम, त्वम कर्ता हो गया, पश्यसि देखते हो, क्या तुम देखते हो, किसको?
क्योंकि अगर कर्ता आ चुका है तो ये दूसरा शब्द क्रिया के साथ में निश्चित ही वो कर्म बन रहा होगा। क्या तुम देखते हो? बोले किसको? दूरदर्शन को। तो दूरदर्शन लिख दिया, तो क्या सही है? बोले नहीं, क्योंकि द्वितीय विभक्ति में कभी भी हमारे पास विसर्ग नहीं आते हैं। संशोधित करके क्या लिखेंगे आप? दूरदर्शनम। दूर दूरदर्शन को आपको क्या लिख देना है? दूरदर्शनम। ठीक है, संशोधित जो रेखांकित पद है उसी को संशोधित करके लिखना है। छात्राः लिखंती, छात्र लिख रहे हैं क्या? लेख, लेख को द्वितीय बना दो, बन जाएगा लेखम। ठीक है। अहम विदेश गमिष्यामि, मैं जाऊंगा, विदेश जाऊंगा, तो विदेश क्या हो रहा है? कर्म, तो कहेंगे विदेशम। समझ गए? जहां पर भी को का अर्थ आए वहां पे द्वितीय विभक्ति लगा देना। बालिका खादती, बालिका खाती है किसको? भोजनम, भोजन को, तो कर्मणि द्वितीय, भोजन शब्द अकारांत शब्द सुमाहलंत लगा दिया, बन गया भोजनम, कर्म बन गया। ठीक है, तो ये इसके आपके उत्तर हो गए। चलिए, तो इस तरह से ये पाठ के हमने टेस्ट पेपर करवा दिया और टेस्ट पेपर के साथ साथ हमने रिवीजन भी करवा दिया कि हो सकता है अगर किसी ने पाठ ना पढ़ा हो या पाठ में आई हुई जो चीज़ें हैं वो बच्चे को पता नहीं चलते कि पाठ पढ़ तो कहीं पे से भी लोगे, लेकिन उसमें जो चीज़ें आई हैं जो आपको सिखाने की कोशिश की गई है सीबीएसई ने, उसको हमने भी सिखाने की का प्रयास किया। तो कितना समझ में आया बताइएगा ज़रूर, और अब आपके डाउट सारे क्लियर हुए हैं या नहीं हुए हैं, कोई डाउट रह गया है तो बताइएगा ज़रूर कमेंट्स में। अच्छा, ये सारे वीडियोस आपको हमारी Magnet Brains वेबसाइट पे बहुत आसानी से अरेंज होके मिल जाएंगे। class 6 पे जाओ, आप magnet brains dot com search कर लीजिए या फिर प्ले स्टोर से Magnet Brains के ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पे देखिए क्या है, बहुत सारी चीज़ें ढूंढने नहीं पड़ेंगी। आप अपनी क्लास के हिसाब से आप जाइए, नीचे एक एक चीज़ सीक्वेंस वाइज लिखी है कि class 6 की कौन कौन सी चीज़ें आपके लिए हैं। अपने क्लास को क्लिक कीजिए, सारी चीज़ें मिल जाएंगी, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत जो भी पढ़ना है। संस्कृत पे को क्लिक करोगे, संस्कृत की सारी चीज़ें आपके सामने निकल के आ जाएंगी कि क्या क्या आपके लिए हो चुका है। ठीक है ना। तो इस तरह से ढूंढना आसान हो जाएगा, तो आपको पता रहेगा कि आपके लिए सिक्स क्लास के लिए कौन सी चीज़ें आपके अवेलेबल हैं, है ना। तो भैया वेबसाइट का यूज़ कीजिए, ऐप का यूज़ कीजिए, जिससे कि आपको आसानी से चीज़ें मिलेंगी तो पढ़ाई भी अच्छी हो जाएगी। अच्छा, Magnet Brains हिंदी चैनल भी शुरू हो चुका है, जिसमें स्टेट बोर्ड की पढ़ाई हिंदी मीडियम में करवाई जाएगी। तो जो भी बच्चे हैं उन्हें बताइएगा आसपास के, जो भी आपके परिचित के हों, हिंदी मीडियम पढ़ रहे हों, जिससे कि वो लोग भी पढ़ाई का लाभ ले सकें, अच्छे से पढ़ सकें। तो चलिए Next Video में हम अपने अगले पार्ट के टेस्ट पेपर को सॉल्व करवाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।